ट्वेंटी you creation channel में आप सभी का स्वागत है। सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को टच कीजिए ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिले।
नमस्कार शिक्षक साथियों, आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे पाठ्य योजना के लिए प्रारूप जो एन द्वारा जारी किया गया है। इस प्रारूप के आधार पर आपको जो है पाठ्य योजना तैयार करना है। ये जो है स्कूल आधारित गतिविधि 512 विषय से देखिए। अगर आप जो है SBA 511 से जो है हिंदी फॉर्मेट अभी तक आपको नहीं मिला है तो कृपया करके आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और SBA 511 प्ले लिस्ट में जाकर आप बारी बारी से सभी वीडियो देख सकते हैं। और वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर जो लिंक दिया गया है उस लिंक के माध्यम से आप फॉर्मेट जो है हिंदी में डाउनलोड कर सकते हैं। तो देखिए पाठ्य योजना के लिए आपको किस प्रकार से प्रारूप यहाँ पर दिया गया है, इस संबंध में आज चर्चा करेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। एनआईएस के स्टडी मटेरियल में जो है पाठ्य योजना कैसे तैयार करें वो भी हम आगे इस वीडियो में बताएंगे। तो देखिए प्रशिक्षु शिक्षक का नाम, यहाँ पर जो है आपका नाम रहेगा। फिर आपका आता है नामांकन संख्या, आपका यहाँ पर इनरोलमेंट नंबर रहेगा। फिर आपका यहाँ पर देखिए तारीख, आप जो है किस तारीख को जो है पाठ्य योजना बना रहे हैं, यहाँ पर आपको दिनांक लिखना है। फिर कक्षा और वर्ग, आप किस कक्षा के लिए पाठ्य योजना तैयार कर रहे हैं, यहाँ पर कक्षा और वर्ग आप समझ ही रहे हैं, पीरियड और क्लास। देखिए अगर कक्षा पाँचवीं में जो है अधिक बच्चे होने के कारण जो है उसको दो सेक्शन में बांटा गया है तो आप उसमें ए बी लिख सकते हैं। अगर आपके पास आपके विद्यालय में सेक्शन नहीं है तो आप नहीं लिख सकते। फिर आपका आता है यहाँ पर महत्वपूर्ण पॉइंट, इस्तेमाल की जाने वाले शैक्षिक शिक्षण सामग्री। यहाँ पर जो है शिक्षण सामग्री को दर्शाना है यहाँ पर कि जो है आप पाठ्य योजना तैयार कर रहे हैं उस पाठ के लिए क्या-क्या आपको शिक्षक सामग्री की आवश्यकता होगी, यहाँ पर जो है आपको पाँच छः पॉइंट में आपको लिखना है। फिर आपका आता है विषय, किस विषय का अध्ययन आप करा रहे हैं, जैसे सामाजिक ज्ञान है तो सामाजिक ज्ञान, पर्यावरण है तो पर्यावरण, हिंदी है तो हिंदी, और जो गणित है तो गणित। तो आपको यहाँ पर विषय लेना है। उसके आधार पर जो उपयोग माने इस्तेमाल की जाने वाली सामग्री, जैसे गणित है तो आपको जो है कंपास बॉक्स चाहिए, बहुत सारे जो है गणितीय सामग्री आपको यहाँ पर चाहिए तो वो आप लिखेंगे। अगर हिंदी है तो आप हिंदी के जो चाहिए वो आप यहाँ पर लिखेंगे। फिर आपका आता है यहाँ पर कक्षा की कालांश और अवधि, आपका कौन से पीरियड में जो है गणित पीरियड या हिंदी पीरियड है वो यहाँ पर आपको लिखना है, और कितने समय तक है, 45 मिनट तक है या फिर 30 मिनट या फिर 40 मिनट, ये आपको दर्शाना है कालांश माने पीरियड। तो इस प्रकार से अब फिर आपका आता है, अब जो गणित विषय में आपने जो शीर्षक क्या लिए हैं, जैसे हिंदी विषय या गणित विषय में आपका शीर्षक जो है आपका पार्ट से जो क्या है वो आपको यहाँ पर दर्शाना है।
फिर आपका आता है शिक्षण बिंदु, अवधारणा कॉन्सेप्ट आपको बताना है। अब जो है किन किन बिंदुओं पर जो है शिक्षण देंगे, यह जो है आपको यहाँ पर पाँच छः बिंदु में लिखना है। फिर सीखने के उद्देश्य, जो आप किस उद्देश्य से सिखा रहे हैं इसमें आपको उद्देश्य में लिखना है। फिर रणनीतियाँ अपनाई गई, क्या रणनीति आप जो अपना रहे हैं, रणनीति आप लिखना है। फिर सीखने की गतिविधियों का संक्षिप्त वर्णन करना है। यहाँ पर जो है आप जो सिखा रहे हैं उसको जो है ए टू जेड आपको यहाँ पर वर्णन करना है। यह जो है आपका मुख्य पॉइंट है। यहाँ पर जो है कैसे सिखाएं, किस प्रकार से शैक्षणिक जो है शिक्षण सामग्री का इस्तेमाल किए और जो आपका उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए आपको जो है यहाँ पर लिखना है। फिर आपका आता है मूल्यांकन रणनीति। आप किस प्रकार से अवलोकन करते हैं, मूल्यांकन करते हैं बच्चों का, वो रणनीति यहाँ पर आपको बताना है। जो बच्चे के स्तर के आधार पर जो है अवलोकन रणनीतियाँ तैयार की जाएगी, इसको यहाँ पर आपको दर्शाना है। फिर आप देखिए गृह समुनिर्देशन, गृह कार्य आप क्या देते हैं उस पाठ के लिए जो है आप जो पाठ्य योजना बनाए हैं पाठ के लिए जो है किस प्रकार से बच्चों को गृह कार्य देते हैं, यहाँ पर आपको दर्शाना है तीन चार बिंदु में। फिर जैसे कि निरीक्षक और पर्यवेक्षक का हस्ताक्षर, मेंटर या सुपरवाइजर का यहाँ पर साइन लगेगा, फिर आपका हस्ताक्षर, फिर तिथि। तो इस प्रकार से जो है फॉर्मेट है, इस फॉर्मेट के आधार पर आपको तैयार करना है। अगर कोई पॉइंट आप ऐड करना चाहते हो तो अपने से आप ऐड कर सकते हैं, लेकिन जो है जो एन आई एस द्वारा जारी किया गया है इस पॉइंट के आधार पर आपको तैयार करना अनिवार्य है। अगर आप ऐड करना चाहते हैं तो ऐड कर सकते हैं, लेकिन आप जो पॉइंट कम नहीं कर सकते, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। तो देखिए एन आई एस के स्टडी मटेरियल में जो है कैसे पाठ्य योजना तैयार करें इस संबंध में देखते हैं। देखिए 503 ब्लॉक 3 से है, 503 में जो है आपके स्टडी मटेरियल में बताया गया है पाठ्य योजना कैसे बनाएं। ध्यान से देखते रहिए, इसको आपको समझना है ध्यानपूर्वक, आपको कहीं भटकने की आवश्यकता नहीं होगी। इस वीडियो के माध्यम से आप पूर्णतः सहमत हो जाएंगे कि कैसे आप पाठ्य योजना तैयार कर सकते हैं। तो देखिए कक्षा में दो मुख्य किरदार होते हैं, शिक्षक और बच्चे। दोनों ही ज्ञान का सृजन एवं ग्रहण करने वाले होते हैं। कक्षा में इन दोनों के अलावा और भी घटक होते हैं जो अपनी अपनी भूमिका निभाते हैं, जैसे पाठ्यक्रम, पाठ्यपुस्तक, परीक्षा, बच्चे के अनुभव, अभिभावकों की अपेक्षाएं आदि। शिक्षण योजना बनाते समय इन घटकों को ध्यान में रखना जरूरी है। योजना में कठोरता व लचीलेपन का सामंजस्य होना चाहिए। कठोरता शिक्षक को पाठ्य योजना के उद्देश्यों पर बने रहने पर जोर देती है, जबकि लचीलापन उसे वर्तमान कक्षा की ज़रूरतों और सुझावों को शिक्षण में शामिल करने की बात करता है।
यदि समय रहते अपने फोकस पर ध्यान न दिया जाए तो कक्षा अफरा तफरी में बदल सकती है। इसलिए शिक्षक को अपने दिमाग में एक स्पष्ट उद्देश्य रखना होगा जो उसे अपनी गतिविधियों को बदल देने पर भी हमेशा आगे बढ़ने की दिशा दिखाएगा। अपने उद्देश्यों पर ज़्यादा फोकस करने के लिए फ़ायदेमंद होगा। एक शिक्षक कुछ चीज़ों को ले जो उन्हीं, उन्हें उनकी योजना के सफल क्रियान्वयन में मददगार साबित होगी। आइए देखते हैं कि पाठ्य योजना बनाते समय हमें उसमें कितनी बातें किस विस्तार के साथ शामिल करनी चाहिए, यहाँ पर जो है बताया गया है। तो पहला पॉइंट देखिए, कक्षा अवधि जो है टाइमिंग के बारे में यहाँ पर बताया गया है कि आपके जो कक्षा के समय होते हैं इस संबंध में यहाँ पर पहला पॉइंट बताया गया है। आपके पास पाठ्यक्रम पूरा करने के लिए कितनी समय अवधि प्रतिदिन, प्रति सप्ताह, प्रति वर्ष है। कक्षा में एक दिन की समय अवधि का ज्ञान आपको थोड़े समय में प्राप्त किए जाने वाले उद्देश्यों को निर्धारित करने में मदद करेगा। तो आपका ऐसा योजना तैयार करना है, ऐसी योजना आपको बनाना है कि आपका जो है कक्षा के टाइमिंग के आधार पर तैयार होना चाहिए कि आप दिन के हिसाब से बना रहे हैं या फिर वर्ष के हिसाब से या एक जो है सप्ताह के लिए, ये आपको यहाँ पर इस बात का ध्यान रखना है। फिर जबकि पूरे वर्ष के समयावधि का ज्ञान आपको अपने मुख्य उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए गतिविधियों का एवं योजना बनाने में सहायक होगा। फिर आपका दूसरा है कक्षा में बच्चों की संख्या एवं उनकी उम्र के आधार पर भी आपको तैयार करना है। कक्षों के जो बच्चों की संख्या और उन बच्चों की उम्र क्या है उस आधार पर जो है आपको लेसन प्लान तैयार करना है। फिर तीसरा है शीर्षक। शीर्षक आप क्या शीर्षक ले रहे हैं, टॉपिक ये जो है आपको यहाँ पर चुनना है। फिर आपका है पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान का मुद्दा इससे संबंधित है कि आप क्या पढ़ाने जा रहे हैं, इसके लिए कौन सी उप अवधारणाएं बच्चों को आनी चाहिए। जैसे कक्षा तीन के बच्चों को कोई भी पाठ पढ़ाने के लिए हर बच्चे से यह अपेक्षा की जाती है कि उसे अंग्रेजी के सभी वर्णों के लिखित और मौखिक अभिव्यक्ति आती हो, क्योंकि इसके बिना शिक्षक आगे नहीं बढ़ सकता। और अगर शिक्षक को लगता है कि बच्चा उस स्तर का नहीं है तो शिक्षक को अपनी योजना को उस हिसाब से संशोधित करना होगा ताकि बच्चे अपने न्यूनतम स्तर को प्राप्त कर कक्षा में सीखने सिखाने की प्रक्रिया से जुड़ सके।
फिर आपका पांचवा पॉइंट देखिए, सामान्य उद्देश्य। ये वही उद्देश्य हैं जो आप पाठ के द्वारा प्राप्त करना चाहते हैं। फिर छठवां है विशिष्ट उद्देश्य। ये वे उद्देश्य हैं जो एक दिन की कक्षा शिक्षण से जुड़े होते हैं। अभी तक आपने अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और जानकारी को अपने दोस्त, अपने साथियों के साथ जो है अवश्य शेयर कीजिए। फिर सातवां पॉइंट है प्रक्रिया। प्रक्रिया का संबंध इस बात से है कि आप कक्षा में आगे कैसे बढ़ेंगे। यह वह क्षेत्र है जहां हम पूरी तरह स्वतंत्र और योजना को लचीला बनाने की पूरी गुंजाइश है, परंतु उद्देश्य छूटना नहीं चाहिए। तो इन यहाँ पर देखिए नौ या दस, नौ बिंदु के आधार पर जो है आप स्वयं मूल्यांकन, जो मूल्यांकन किस प्रकार से बनाना है यहाँ पर देखिए। इस हिस्से को खाली छोड़ना चाहिए। यह कक्षा के बाद शिक्षक द्वारा भरा जाना चाहिए, जिसमें शिक्षक मूल्यांकन कर सके कि कक्षा में जो हुआ उसमें क्या नियोजित था और क्या नियोजित नहीं था और क्या गलत हुआ। यह आपको यह आंकने में मदद करेगा कि आपको योजना क्यों बदलने की ज़रूरत है। फिर नौवां देखिए, सुझाव या हिस्सा आपको अपने अनुभव लिखने और उसके अनुसार कक्षा में गतिविधि करने में मदद करेगा। यह आपको उस दिन की कक्षा के अनुभव के आलोक में अगले दिन की योजना का पुनरीक्षण करने में मदद करेगा, करता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर नौ बिंदु के आधार पर जो आपको तैयार करना है। तो यहाँ पर देखिए पाठ्य योजना कैसे होना चाहिए, कुछ सारांश यहाँ पर। पाठ्य योजना हमेशा कक्षा में व्यवस्थित तरीके से आगे बढ़ने में मदद करती है। पाठ्य योजना बनाने के लिए हमें बच्चे की प्रकृति, विषय की प्रकृति और कक्षा की परिस्थिति को समझने की ज़रूरत है। प्राथमिक कक्षाओं में बच-, बच्चे की भाषा का निसंकोच उपयोग करने की ज़रूरत है। पाठ्य योजना में लचीलापन होना चाहिए, जो कि विषय से भटके बिना कक्षा की वर्तमान परिस्थितियों, परिस्थिति और बच्चों के विचार को अपने साथ संलग्न कर सके। तो इस प्रकार से आपको करना है। यह जो बिंदु दिया है उसको आपको याद करना है। आप तो देखिए पेज नंबर छप्पन, चौवन, पचपन, तिरपन से यह स्टार्ट होता है। तो आप इसको पढ़ लेंगे तो ज़्यादा अच्छा बेहतर होगा। तो इस प्रकार से जो है आप पाठ्य योजना तैयार कर सकते हैं। फिर हम नेक्स्ट वीडियो में जो है हिंदी फॉर्मेट के साथ मिलेंगे। अगर जानकारी अच्छा लगे, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए। और हाँ, अगर आपने जो है एन आई एस द्वारा जारी किया गया सैंपल question paper प्रश्न उत्तर नहीं देखे हैं तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और जो प्लेलिस्ट में सैंपल क्वेश्चन आंसर करके दिया गया है वहां पर जाकर आप बारी-बारी से देख सकते हैं। और 511 SBA कैसे तैयार करें हिंदी में Pdf अगर आपको चाहिए तो जो है आप फटाफट सब्सक्राइब कीजिए। और जो है 511 प्ले लिस्ट में जाकर आप सभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर देखेंगे तो आपको जो है एक लिंक मिलेगा, उस लिंक के माध्यम से आप हिंदी में Pdf डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।